दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइज आज का टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस पर मैं आता हूं, लेकिन पहले आपको thank you कहता हूं, इतना प्यार दे रहे हो आप वीडियोस को। और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक किया करो, और जो चीजें आपको नहीं पता चल रही हैं वो कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा आपको। तो स्टार्ट करता हूं आज का टॉपिक, और यही टॉपिक आपको हमारी website Civilsitevisit dot com पे भी मिल जाएगा, जॉब्स के मिल जाएगा, लिंक मिल जाएंगे आपको, बुक्स मिल जाएंगे, I S code सब आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करता हूं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, labour cost in construction of हजार square feet house. हजार square feet house मैंने एग्जांपल ली हुई है कि हजार square feet house हमारा बनाने में क्या है, क्योंकि मेरी कल इस पे वीडियो आएगी जिसमें मैं मटेरियल प्लस Labour cost बताऊंगा, लेकिन आज मैं Labour cost बताऊंगा कि आपका प्लास्टिंग में कितना खर्चा आएगा लेबर का, पेंटिंग में कितना खर्चा आएगा, ये सब मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। पूरा वीड-, इस वीडियो को देखो, काफी आपके काम आने वाली है ये वीडियो। दूसरी चीज, जो ये स्टूडेंट अभी फ्रेशर हैं, जहाँ जिनकी बीटेक कंप्लीट हो चुकी है, डिग्री है, जॉब नहीं है, तो वो सोच रहे हैं कि खुद का काम स्टार्ट करने के बारे में, तो ये वीडियो उनके लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो मैं आपको रेट बताऊंगा इसमें कॉन्ट्रैक्टर, अ, प्रॉफिट एडेड है, मतलब ये जो रेट है ये कॉन्ट्रैक्टर के साथ है, मतलब जो भी उनका, अ, प्रॉफिट रहता है 10 या 15 या 20%, उसको लेके मैं ये जो रेट आपको बता रहा हूँ। और ये उनके लिए भी है जो सोच रहे हैं घर बनाने का, और आप सोच रहे हो कि कॉन्ट्रैक्टर हायर करके हम करवा, काम करवाएंगे, तो उनके लिए भी काफी हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसी रेट में आपको कॉन्ट्रैक्टर भी मिल जाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करता हूं आज का टॉपिक में। सबसे पहले है अर्थ वर्क एंड एक्सकवेशन। कोई भी काम रहेगा हमारा, सबसे पहले काम रहता है अर्थ वर्क और एक्सकवेशन का। तो आपको 12 रुपए पर क्यूबिक फीट पे आपको मिल जाएगी लेबर। मतलब आपका कोई भी एरिया है, 1000 स्क्वायर फीट का आपका एरिया है, उसमें एक्सकवेशन करवानी है, लगा लो कि आपका, अ, 200 से 300 क्यूबिक फीट आपका एक्सकवेटिव एरिया है, मतलब इतना आपको खुदाना है, तो इसको आप इजीली निकाल दोगे। आपको पता है, इसका एस्टिमेट भी कर सकते हो आप चीज का, आपको पता है 300 क्यूबिक फीट एरिया है, 300 इंटू 12 जो आपका आएगा, इतने में आपका लेबर का खर्चा पड़ेगा। ठीक है, ये हो गया। फिर आ गया लेइंग कंक्रीट, मतलब जो कोई भी घर का काम होगा या कुछ भी होगा, सबसे बड़ा काम जो रहता है कंक्रीट और स्टील का। तो सबसे पहले मैं कंक्रीट का बताता हूँ। अगर फुटिंग आपको उसमें कंक्रीटिंग करवानी है, लेबर चाहिए, तो 15 रुपए क्यूबिक फीट पे आपको लेबर मिल जाएगी। मतलब एक क्यूबिक फीट का 15 रुपए कॉन्ट्रैक्टर चार्ज लेगा, और जितना भी कंक्रीट होगा उससे हिसाब से आप उसका एस्टिमेट कर सकते हो कि अगर बाई चांस आपका 300 एम क्यूब की फुटिंग है पर एम क्यूब आपको, मतलब एम क्यूब को क्यूबिक फीट में कर लो, क्योंकि जो मैं रेट बता रहा हूँ वो क्यूबिक फीट में है, तो इसको क्यूबिक फीट में करके आप इजिली निकाल सकते हो। ठीक है, अगर कॉलम है, कॉलम की भराई का Labour cost कितना बचेगा, ये Labour cost बता रहा हूँ, मटेरियल नहीं, मटेरियल अलग वो कल मैं आपको बताऊंगा। तीस रुपए पर क्यूबिक फीट आपको कॉन्ट्रैक्टर मिल जाएगा कॉलम कंक्रीटिंग के लिए, और कॉलम का अलग। और देखो कॉन्ट्रैक्टर तो एक रहेगा, लेकिन हर चीज का फुटिंग का वो पंद्रह रुपए क्यूबिक फीट लेगा, कॉलम के लिए तीस रुपए पर क्यूबिक फीट लेगा, प्लिंथ बीम होगा तो पंद्रह रुपए पर क्यूबिक फीट आपका चार्ज होगा Labour cost. ये Labour cost आपकी पड़ रही है। और इसी बेसिस पे आप अगर छोटा मोटा आपका कोई टेंडर भरना है, आप अभी आप स्टार्ट कर रहे हो कुछ काम, वैसे तो मैं कहूंगा आप अच्छे से Rate Analysis कर लो, मार्केट का रेट पता करके फिर टेंडरिंग करो, लेकिन आप इसके बेसिस पे भी कर सकते हो, ज्यादा आपको घाटा वाटा नहीं होगा। नेक्स्ट वर्क आ गया हमारा स्टील वर्क का। अगर आपको स्टील वर्क करवाना है तो आपको Labour cost फुटिंग का अगर स्टील वर्क होगा तो पांच हजार रुपये पर मीट्रिक टन ही आपको पड़ेगा। मतलब कॉलम बीम जो भी स्टील बाइंडिंग का होगा वो आज भी जो मार्केट रेट है पिस्तालीस सौ से पांच हजार रुपया पर मीट्रिक टन होगा। मतलब जो भी स्टील बाइंडिंग होगा उसका टोटल वेट करके टन के हिसाब से आपको Labour cost पड़ेगा। अगर अभी कोई कॉन्ट्रैक्टर हायर करोगे तो पांच हजार रुपया एक मीट्रिक टन का वो आपसे चार्ज करेगा। फिर बात करते हैं हम बीम, जो एम ट्वेंटी फाइव कंक्रीट आपको डलवाना है, मतलब Labour cost आपको कितना पड़ेगा। बीम का कास्टिंग करवाना है तीस रुपए पर क्यूबिक फीट पड़ेगा, स्लैब का है तो बीस रुपए क्यूबिक फीट पड़ेगा, लिंटल है तो तीस रुपए क्यूबिक फीट पड़ेगा, छज्जा रहता है जो हमारा विंडो का छज्जा हो गया है, लिंटल से जो छज्जा निकलता है बीस रुपए क्यूबिक फीट पड़ेगा, और स्टेयर की हमारी पड़ेगी चालीस रुपए क्यूबिक फीट। ये आ गया हमारा एम पच्चीस कंक्रीट आपको बीम स्लैब लिंटल छज्जा स्टेयर केस में करवाओगे तो आपको कॉन्ट्रैक्टर मिल जाएगा तीस रुपए क्यूबिक फीट में, बीस रुपए क्यूबिक फीट में, ये Labour cost आपको पड़ेगी इतनी। फिर आ गया बाल की Construction है, छह इंच की वॉल है अगर तो पंजीस रुपया स्क्वायर फीट का आपका रेट रहेगा, चार इंच की वॉल है तो बीस रुपया पर स्क्वायर फीट आपको कॉन्ट्रैक्टर मिल जाएगा काम करने के लिए। और आप इससे इजिली एस्टिमेट भी कर सकते हो कि आपकी इतनी लंबी दीवार है, इतनी स्क्वायर फीट है, तो आपको Labour cost कितना पड़ेगा, तो इससे मल्टीप्लाई करोगे आपका इजिली निकल जाएगा। और मटेरियल की बात रही तो मैं बोल रहा हूं आपको कल आपको वीडियो उस पर मैं बताऊंगा जरूर। तो Flooring की बात करें, विट्रीफाइड टाइल है हमारी, तो Labour cost पड़ेगी हमारे बीस रुपया पर स्क्वायर फीट। किसके लिए? विट्रीफाइड Tile लगाने के लिए। अगर वॉल Tile लगानी है आपको, वॉल Tile का सोलह रुपये पर स्क्वायर फीट। अगर बाथरूम Tile है बीस रुपया पर स्क्वायर फीट आपको ये पड़ेगी Labour cost इसमें। अभी बात करते हैं हम वुड वर्क की। तो वुड वर्क में क्या है, मेन जो डोर रहता है हमारा, मेन डोर हो गया या पूजा रूम का डोर हो गया, जो पूजा रूम के अंदर की फिटिंग वगैरह होती है, तो दो सौ पचास रुपया पर फीट आपको पड़ेगी जो मेन डोर। जो बाकी डोर रहेंगे आपके अंदर वाले या बाथरूम किचन वगैरह के, तो डेढ़ सौ रुपया पर फीट आपको Labour cost पड़ेगी। उसका बनाना, उसका फिक्सिंग विक्सिंग, ये Labour cost आपको इतनी पड़ेगी। विंडोज वगैरह लगाना वगाना काटना, उसका कितना पड़ेगा, दो सौ रुपया पर फीट। फिर आते हैं हमारी बात एम एस ग्रिल। ग्रिल होती है जो हमारी छत पे ग्रिल आ गई या स्टेयर की ग्रिल आ गई, तो वो आपका रेट Labour cost कितना पड़ता है, सत्तर रुपये पर फीट आपको Labour cost उसकी फिक्सिंग पड़ेगी। पेंटिंग अगर आपको है, एक्सटीरियर पेंट आपको पड़ेगा आठ रुपये पर स्क्वायर फीट एक्सटीरियर, और इंटीरियर आपको पेंट कराना है तो आठ रुपये पर स्क्वायर फीट अंदर का, मतलब दोनों सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत फर्क उसमें पड़ता है, तो इसलिए मैंने ये सेम ही आपको दे दिया। प्लास्टरिंग का पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट आपको सीलिंग का प्लास्टर करवाने में लेबर चार्ज लगेगा, और इंटीरियर वॉल का आपको लगेगा पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट इंटरनल वॉल्स का, और एक्सटर्नल वॉल का आपका लगेगा पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट। इसमें हमारा सब कवर हो गया, लेकिन दो चीजें, एक वो हमें हमारी प्लम्बिंग रह गई और इलेक्ट्रिकल। उसका क्या है, उसका डिपेंड होता है आपका मटेरियल पे और आइटम रेट उसका ज्यादा रहता है, तो इसलिए मैंने वो इसमें इंक्लूड नहीं किया। उसका खर्चा लगा लो आपको लाख से डेढ़ लाख रुपया Labour cost उसमें लग जाएगा, अगर आपका हजार स्क्वायर फीट का घर है या पंद्रह सौ स्क्वायर फीट तक के घर में। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है जरूर इसको लाइक करना और शेयर करना। जो चीजें आपको इसमें नहीं क्लियर है कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। इसका दूसरा पार्ट आएगा जल्द, जिसमें मटेरियल प्लस Labour cost होगी, फुटिंग सब चीजों का अलग, मटेरियल का अलग होगा, पर स्क्वायर फीट कितना मटेरियल हमें खर्चा पड़ेगा और लेबर कितना पड़ेगा, ये टोटल वीडियो में लाने वाला हूं। Thank you guys.